अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे अरबी शेख लोग कौन सा खाना पसंद करते हैं। तो आज की वीडियो इसी पे है दोस्तों। इनका मुख्य भोजन क्या है, इनका खाना कैसे बनता है, मैं इस वीडियो में आपको बना के दिखाऊंगा। दोस्तों, हम आ चुके हैं मार्केट में। ये मार्केट में यहाँ पे मसाले मिलते हैं हर चीज़। तो हम पहले मसाला लेके फिर चलेंगे जाकुर। तो यहाँ से क्या क्या हमें लेना है, पूरा सामान ए टू जेड हम सामान यहाँ से लेके फिर जाकुर चलेंगे। तो सामान लेकर आ चुके हैं दोस्तों। ये गाड़ी है और ये छः चक्का है, बहुत हैवी गाड़ी है। तो इसमें धरते हैं सामान और इसी गाड़ी से चलेंगे जाकुर। तो ये सामान धर चुके हैं हम, और मैं गाड़ी आपको दिखाता हूँ अंदर से इसका गियर कैसे लगता है। दोस्तों ये देखिए गियर, गियर लगता है नीचे को। चलते हैं और मैं रास्ता भी दिखाता हूँ आपको यहाँ पे। दोस्तों अभी हम फाइनली चल रहे हैं जाकुर। दोस्तों ये जो रोड में पट्टी नज़र आ रही है वाइट, ये स्पीड की पट्टी है। आपको कितनी स्पीड जाना है उसी हिसाब से गाड़ी रखनी है। अगर आपको 120 की स्पीड में जाना है फास्ट, तो आप डिवाइडर के साइड में गाड़ी चलाएंगे। 100 के स्पीड में जाना है दूसरे नंबर पर रहेंगे, 80 पे जाना है तीसरी लाइन पे रहेंगे, उससे कम जाना है 60 में 50 पे, तो आप लास्ट में चलेंगे। हम आ चुके हैं जाकुर, जहाँ पे हमें खाना बनाना है।
काम डबल कर रहा हूँ, ड्राइविंग करता हूँ, कभी कभार खाना बनाना पड़ता है, खाना बनाता हूँ। तो आज मुझे बाहर लेके आया था, बाहर में बोला खाना बनाओ। तो ये देखिए,
ये दुम्बा है, भेड़ा, जो अपने इंडिया में बोलते हैं ना भेड़ा। तो इसको अच्छी तरह मैंने धुल लिया है और इसका पेट चीर के पूरा गंदगी जितना भी था सब साफ़ कर दिया है। उसके बाद धो के पानी में छोड़ दिया है। इसके बाद हमें यहाँ पे छोड़ना है प्याज, लहसुन, खड़े मसाले। कैसे बनता है आज मैं आपको बना के दिखाऊंगा। इसी तरह से ऊँट बनाते हैं, खड़ा ऊँट, और इसी तरह से मुर्गी भी बनती है, चिकन। और यहाँ पे मिर्चा नहीं खाते हैं लोग।
मिर्ची की जगह पे शिमला मिर्च खाएंगे और खड़े मसाले ज़्यादा यूज़ करते हैं अरब कंट्री में। फिर वो सऊदी हो या कुवैत हो, बहरीन हो, दुबई हो, सभी जगह पे खड़े मसाला ज़्यादा यूज़ करते हैं। इसके बाद लगा देंगे इस पर ढक्कन, दो से ढाई घंटा इसको उबालेंगे बकरे को। और हम बना रहे हैं अब करेजी, एक करेजी ऊपर से छोड़ेंगे। और साइड में देखिए आप, शिमला मिर्च, प्याज, किशमिश को बना के धर लिया है, वो भी चावल के ऊपर से छोड़ेंगे। कुवैत, सऊदी, दुबई में इसी तरह खाना पसंद करते हैं। दो से ढाई घंटा मैंने इसको पकाया है, अच्छी तरह गोश्त गल चुका है। गोश्त निकालने के बाद एक छाननी से इसमें जितना भी मसाला था, खड़ा मसाला, शिमला मिर्च, ये सारा निकाल लेना है। उसी पानी में आपको चावल छोड़ देना है। उसके बाद ढक के धर देंगे बीस मिनट के लिए। चावल हो चुका है। अब इसमें छोड़ते हैं हस्सू, इसको हस्सू बोलते हैं। इसमें चने की दाल, किशमिश, प्याज, शिमला मिर्च भुना हुआ है और साथ में छोड़ना है यहाँ पे थोड़ा सा कलर, जाफ़रान। जाफ़रान से खुशबू बहुत अच्छी आएगी। और ये करेजी है, इसको भून के चावल के ऊपर से छोड़ेंगे लास्ट में। और ये मरक है, यही सब्जी ये लोग पसंद करते हैं। इसमें आलू, गाजर, शिमला मिर्च, कद्दू मिक्स होती है सब्जी। और ये सहन है, सहन बोलते हैं इसको, ये प्लेट है, इसमें पूरा समूच समूच दुम्बा आ जाएगा इसके अंदर, भेड़ा, बकरा। तो ये देखिए लाल हो चुका है गोश्त। बनाने के बाद चूल्हे के अंदर धर दिया था लाल होने के लिए। सब्जी भी रेडी है, निकालते हैं प्लेट में। तो ऊपर का हस्सू उतार लेंगे पहले और उसके बाद चावल निकालेंगे। चावल निकालने के बाद फिर ऊपर से हस्सू छोड़ेंगे। जितना टेस्टी खाना होता है उतना दिखना भी चाहिए ऊपर से, तो इसलिए ऊपर से हस्सू डालेंगे, करेजी डालेंगे, नींबू और जवाइन की पाती डालते हैं ऊपर से। तो हस्सू को आपको साइड में डाल देना है और बीच में बकरा धरेंगे, दुम्बा जो है बीच में धरेंगे।
उसके बाद में आप फिर करेजी भुनी हुई छोड़ेंगे और नींबू, बजदोनस बजदोनस बोलते हैं जवाइन की पाती को। तो अभी दुम्बा धरने जा रहे हैं ऊपर। और ये कलेजी छोड़ दिया और साथ में थोड़े हरे पत्ते छोड़ना है और नींबू। दोस्तों, मैं हर तरह के वीडियो लाता हूँ खाने बनाने की, यहाँ पे खाना कैसे खाते हैं, यहाँ हम लोग कैसे आते हैं, वीज़ा कहाँ से मिलता है, हर तरह की वीडियो लाता हूँ। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन बटन ज़रूर दबाइए। ये था गल्फ़ कंट्री का खाना। यही खाना सबसे ज़्यादा यहाँ के लोग पसंद करते हैं। इसी तरह ऊँट, बकरा, मुर्गा इसी तरह पसंद करते हैं खाना।